हेलो दोस्तों, compression audio सिग्नल की चेन में एक बहुत महत्वपूर्ण प्रोसेस है और audio compressor क्या होता है, उसको कैसे सेट करते हैं, आइए देखते हैं। audio compressor सिग्नल की डायनामिक रेंज को चेंज करता है, उसको कम करता है। डायनामिक रेंज सिग्नल की सबसे छोटी लेवल और सिग्नल की सबसे बड़ी लेवल, इन दोनों के बीच का अंतर है। आप सोच सकते हैं कि वो एक वॉल्यूम कंट्रोल की तरह काम करता है। एज एन एग्जाम्पल, जब लेवल बढ़ जाए तो उसे वो कम करता है और लेवल जब कम हो तभी उसको वो बढ़ाता है। एक ऐसा उदाहरण के तौर पे आप compressor के बारे में सोच सकते हो। Compressor को ये काम करने के लिए उसको ठीक तरीके से सेट करना पड़ता है और उसको सेट करने के लिए उसके पांच महत्वपूर्ण सेटिंग्स हमें समझने हैं। वो हैं थ्रेशोल्ड, रेशियो, अटैक, रिलीज और मेकअप गेन। आइए एक एक करके समझते हैं। थ्रेशोल्ड की सहायता से आप उस लेवल को सेट करते हो जिससे अगर सिग्नल बड़ा हो तो compression का काम शुरू हो जाता है। वो डीबी में सेट किया जाता है। थ्रेशोल्ड अगर बहुत ज़्यादा हो और सिग्नल उस लेवल तक अगर कभी नहीं पहुंचता तो compressor कुछ काम नहीं करेगा। अगर आप compressor को ऑन भी करो तो भी कोई compression नहीं होगा। थ्रेशोल्ड को इस तरीके से सेट करना है कि जब सिग्नल लाउड हो तब जाके वो थ्रेशोल्ड को पार करे और compression शुरू हो। रेशियो की मदद से हम तय करते हैं कि हमें कितना compression चाहिए। अभी उदाहरण के तौर पर लेते हैं two is to one ratio. Two is to one ratio में जब थ्रेशोल्ड से ऊपर अगर सिग्नल दो डीबी ऊपर जाता है तो compressor उसको सिर्फ एक डीबी जाने देता है। इसका मतलब हमने दो डीबी को कंप्रेस करके एक डीबी कर दिया। वैसे ही अगर सिग्नल दस डीबी ऊपर जाता है थ्रेशोल्ड के तो उसको सिर्फ पाँच डीबी compressor उसको ऊपर जाने देगा, उससे ज़्यादा जाने नहीं देगा। तो इसका मतलब हुआ हर दो यूनिट के लिए एक यूनिट हमें compressor अलाउ करेगा। उसी तरीके से अगर four is to one ratio पकड़ते हैं तो अगर थ्रेशोल्ड से चार डीबी सिग्नल ऊपर जाता है तो एक ही डीबी compressor जाने देगा, और आठ डीबी अगर ऊपर जाता है तो सिर्फ दो डीबी जाने देगा। तो रेशियो की मदद से हम ये डिसाइड करते हैं कि हमें कितना compression चाहिए। इसका मतलब रेशियो हम जैसे जैसे बढ़ाते जाते हैं हम सिग्नल को थ्रेशोल्ड के ऊपर जाने नहीं देते हैं। अटैक और रिलीज ये दोनों टाइम सेटिंग्स हैं, वो मिली सेकेंड्स में होती है। थ्रेशोल्ड को पार करने के बाद सिग्नल को कंप्रेस करने में जितना टाइम लगता है उसे अटैक टाइम कहते हैं। इसका मतलब थ्रेशोल्ड पार करते ही तुरंत सिग्नल कंप्रेस नहीं होता, उसमें कुछ टाइम लगता है, वो टाइम है अटैक टाइम।
अब ड्रम्स या कोई इंस्ट्रूमेंट्स के लिए हम अटैक टाइम फास्ट, इसका मतलब कम रखते हैं, और वोकल्स के लिए अटैक टाइम ज़्यादा रखते हैं, इसका मतलब अटैक थोड़ा स्लो रखते हैं। जब सिग्नल की लेवल थ्रेशोल्ड से नीचे आ जाती है तो उसके बाद कुछ समय के बाद compressor काम करना बंद करता है। इसका मतलब है कुछ देर तक जब भी सिग्नल की लेवल थ्रेशोल्ड से कम है फिर भी compression होता रहता है। उस टाइम को रिलीज टाइम कहते हैं। रिलीज टाइम ड्रम्स और इंस्ट्रूमेंट्स के लिए फास्ट होना चाहिए, इसका मतलब कम होना चाहिए, क्योंकि ड्रम्स और इंस्ट्रूमेंट्स काफ़ी तेज़ी से बजाए जाते हैं और वोकल्स के लिए इसको ज़्यादा रिलीज टाइम रखना सही होगा। अब इस प्रोसेस में सिग्नल की पीक लेवल कंप्रेस होने के कारण उस सिग्नल की टोटल लेवल कम हो जाती है और उसको हम गेन देके बढ़ा सकते हैं जैसे पहले थी उसी लेवल पे लाने के लिए, पर उस गेन को मेकअप गेन कहते हैं। अब गौर कीजिए कि हमारे सिग्नल का जो कम लेवल का जो भाग था वो मेकअप गेन की वजह से लाउड हो गया, बढ़ गया। इसका परिणाम ये हुआ कि हमने पीक सिग्नल को कंट्रोल करते हुए सॉफ्ट सिग्नल को बढ़ा दिया और उसके कारण हमें एक कंसिस्टेंट, एक एक जैसी लेवल मिल गई। वैसे तो ये सारी पांच सेटिंग आप अपने हिसाब से अलग-अलग सेट कर सकते हो, पर एक तरीका है, एक, एक फ्लो है जिससे अगर आप ये इनको सेटिंग ठीक करोगे तो आपको अच्छा पड़ेगा। पहले थ्रेशोल्ड को सबसे ज़्यादा पे सेट करके हम compressor को ऑन करेंगे, फिर उसको धीरे-धीरे कम करके compression शुरू करेंगे। इससे आपको फ़र्क सुनने में आसानी होगी। आपको गेन रिडक्शन मीटर पे कितना compression हो रहा है वो आपको मिक्सिंग कंसोल में दिखाई भी देगा। उससे आपको पता चलेगा कि कितना गेन रिडक्शन हो रहा है, इसका मतलब कितना compression हो रहा है। उसके बाद अटैक और रिलीज टाइम्स, शुरू में इनको हम डिफ़ॉल्ट पोजीशन में ही छोड़ देंगे। अभी साउंड क्राफ्ट एस I impact में अटैक टाइम 52 मिली सेकेंड्स और रिलीज टाइम 80 मिली सेकेंड पे डिफ़ॉल्ट होता है, उनको हम नहीं पहले छेड़ेंगे। फिर compression जब हम शुरू करके सुन के उसको फिर थोड़ा सा छेड़ सकते हैं। रेशियो थ्री इस टू वन या फोर इस टू वन से शुरू करेंगे। इसको बाद में सिग्नल को सुन के हम बढ़ा सकते हैं और मेकअप गेन भी शुरू में ज़ीरो डी बी ही रखेंगे। ये सारी सेटिंग्स बाद में सिग्नल को सुन के हमें उनको छेड़नी पड़ेगी और हमारे सिग्नल के हिसाब से ये हम सारी सेटिंग बाद में छेड़ सकते हैं। जब आप कोई शो या सॉन्ग मिक्स कर रहे हो तो मिक्स इंजीनियर के लिए compressor एक बहुत ही उपयुक्त टूल है।
जब आप काफ़ी सारे साउंड्स को मिक्स कर रहे हैं तब हर एक सिग्नल को ठीक से सुनाई देने के लिए उसकी लेवल ठीक होना बहुत ज़रूरी है। ज़्यादा करके compressor वोकल्स, ड्रम्स या बेस गिटार्स पे यूज़ किया जाता है। तो आपके डिजिटल मिक्सर पर अवेलेबल compressor को ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने साउंड को बेहतर बनाइए। आशा करता हूँ कि इस वीडियो की जानकारी से compressor को सेट करने में आपको मदद होगी। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो ज़रूर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हाँ, SCRIBE करना मत भूलिए।